जोधपुर जिले के ओसियां क्षेत्र के चांडी स्थित भीलों की ढाणी में अचानक से आग लगने से दो मासूम जिंदा जल गए। इसमें दोनों मासूम भाई बहन की मौके पर ही मृत्यु हो गई और साथ ही तीन घर भी जलकर स्वाहा हो गए। चांडी निवासी पुनाराम के साथ और वहीं नौ साल के पुत्र सुनील और बेटी पुत्री सुशीला घटना के समय घर पर अकेले मौजूद थे। अचानक लगी आग की लपेटों से दोनों घिर गए और साथ ही मौके पर ही दोनों जिंदा जल गए। आग लगने में आपको बता दूं कि तीनों भाइयों और साथ ही पुनाराम, बीराराम और मुलाराम के घर भी एक साथ जलकर खाक हो गए। इसमें घर में रखे सामान भी जल गया और आग लगने के कारणों का अभी तक खुलासा नहीं हो पाया। और इस घटना की सूचना पर एस एच ओ भोजासर, उपखंड अधिकारी रतनलाल रैगर, तहसीलदार सहित कई अधिकारीगण भी मौके पर इस पूरी स्थिति का जायजा लेने पहुंचे।